सो हेलो गाइज वेलकम बैक तो एनादर वीडियो मैं हूँ आपका दोस्त रुपेश और आप सभी का स्वागत करते हैं आपके इस चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मुबाइल हार्ड रिसेट के बारे में कि कैसे जो है आप अपने फोन को जो वह हार् हाड रिसेट क्यों करना चाहिए इन सबके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे और आपको यह भी बता दू कि अगर आप अपने फोन का लॉक स्क्रीन अगर भूल जाते हैं तो किसी बीतरा का पासवाट अगर भूल जाते हैं तो आप अपने फोन को कैसे जो है घर पर ही इसे हार्ड रिसेट करके जो है इसे उपन कर सकते हैं तो आज इसके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं वीडियो को बिल्खल इसकिप दोस्तो क्योंकि आप अगर एक भी स्टेप मिस कर देते हैं तो आपको जो है वो problems हो सकती है तो चलिए जानते हैं कि hard reset करने से क्या benefits आपको मिल सकते हैं और hard reset कब करना चाहिए और hard reset करते वक्त किन बात होगा जो है आपको ध्यान रखना होगा तो इन सभी के बारे में बात करेंगे तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कैसे ज switch off करना है तो आपको power button प्रेस करके आपके फोन को जह वो switch off कर देना है message करते है या फिर comment करते है कि sir हमारा phone जो है वो अभी on नहीं हो रहा है तो ऐसा क्यों क्यों कि दोस्तों जब आपका phone अगर battery charge full नहीं है या फिर battery charging कम है तो ऐसे में hard reset करते वक्त वो जो है वो ज़्यादा battery consume कर सकता है और ऐसे में अगर आपके battery मान लीजिए पूरी तरसे dead हो जाती है या फिर पूरी तरसे खतम हो जाती है तो ऐसे में आपका जो process है वो आदे में लटक जाता है और ऐसे में हो सकता है आपके phone का जो android version है या फिर जो software है वो पूरी तरसे यहां से जो है वो दोस्तो डिलीट हो जाए तो यह possibility बहुत जादा होती है इसलिए बहुत सारे लोग यह गलती करते है तो मैं यह गलती को यहां पर सुधारना चाहूंगा हमेशा अपने phone को जो है जादा से जादा चार्ज रखे तब जाकर ही factory reset या फिर hard reset करें दोस्तों ठीक है कोशिश करें कि आप अपने phone को full charge करकर या 80% या 90% पर रखकर ही अपने phone को hard reset या फिर यहां पर factory reset करें चलिए दोस्तों आप बात करते कि हमारे phone को हम hard reset कैसे करेंगे तो आप यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर यह हमारी volume बटन होती है यह up volume होती है और यह down होती है और यह हमारी power है तो आपकी कहीं पर भी power हो सकती है तो अब मैं बता देता हूँ कि reset कैसे होता है या फिर यहां पर जो है एक menu open हो जाता है जो की hard reset का menu होता है दोस्तों और कई सारे phone में आप ट्राइ करके देखिए जददर जो phones होते है उसमें यहां पर down button और power button दबाने के बाद ही जो reset होता है अब मान लीजिए अगर नहीं हो रहा है तो आपने यहां पर up button और power button को दबा कर दे लिए और यहां पर तो इस तरह से भी आप reset जो है वो कर सकते हैं अब यह तो depend रहेगा कि आपका कौन सा handset है उस हिसाप से जो हो reset आप कर पाएंगी दोस्तों मेरी मानिए कि यहां पर बहुत सारे phones में मैंने देखा है कि यहां पर down button और power button को दबाने के बाद जो है वो यहा कि आप देख सकते हैं यहां पर मैंने इसे प्रेस कर दिया है तो प्रेस करके रखना है दोस्तों जब तक कि आपके सामने कोई screen ना जाए ओके आप छोड़ दीजे अब आप देखेंगी थोड़े देर में boot हो जाएगा जो कि hard reset के लिए boot मांगेगा दोस्तों तो यह hard reset का menu भी आपके सामने आ जाएगा जैसे आपने प्रेस कि आपके सामने एक menu आ चुका है और इस menu में आप देख सकते हैं कुछ अलग-अलग तरह की options देखने को मिलते हैं जैसे कि पहला option है दोस्तों reboot system now का मतलब होता है कि अगर मान लीजे गलती से अगर आपनी प्रेस कर दिया ह और आप अपने phone को जो है वो restart करना चाते है या reboot करना चाते है तो यह पहले वाला option है दोस्तों उसके लिए आपको यह select जो दिखाई दे रहा है blue color की line इसका मतलब अभी हमारा यह option select है कौन सा option दोस्तो reboot system now तो आपको क्या कर देना है यहाँ पर सिधा प्रेस कर देना है तो यह आप कर सकते हैं तो मैं भी कहूंगा इससे भी आप छेड़खानी ना करें यह दोस्तों यह जो option आपको दिखाई दे रहा है wipe data factory reset ज्यादा तर wipe data and factory reset इस वाले option का आप use करें ताकि आपका phone पूरी तरसे hard reset हो सकें दोस्तों यह भी एक तरह का factory reset ही है और यह है दोस्तों wipe catch partition wipe catch partition का मतलब होता है जो आपके phone में जितने भी unnecessary जो files के catch file बनती है दोस्तों जिससे हम catch file बोलते है जो unnecessary applications की files बनती है जिससे हमारा बहुत जादा जो है memory यहाँ पर जो है वो consume कर लेता है हमारा mobile यानि बहुत जादा memory जो है वो भर जाती है तो ऐसे में आप इस option का use करके जो है catch file को जो है वो delete कर सकते हैं बाकी तो किसी भी option का मैं यहाँ पर आपको नहीं बता हूँगा कि आप इन में से किसका use करें तो आप यहाँ पर wipe factory data reset पे click करके यहाँ से आप factory reset कर सकते तो मैं इसे press कर देता हूँ ठीक है दोस्तों प्रेस करने के बाद ठीक है आपको यह यहाँ पर warning दी जा रही है वाइप all user data तो आपका सारा data यहाँ पर चले जाएगा ओके और आप यहाँ पर yes करना चाहते है तो देखिए यह प्रेस कर दीजिए यह बटन नीचे वाली yes पर आ जाएए और finally यहाँ पर यह बटन प्रेस कर दीजिए दोस्तों तो प्रेस करते स कर देखेंगे कि जैसे मैंने से प्रेस कर दिया हैं तोब देखेंगे यहां पर जो है हमारा फोन रिशेट होना शुरू हो जाएगा तो यह प्रोसेस चलेगी दोस्तों और इस प्रोसेस में यह होगा कि जैसे आप बीच यह ओर डी मैंने इसके पहले फैक्टरी रिसेट कर चुका था जो लास्ट टैम मैंने वीडियो बनाई थी फैक्टरी रिसेट के उसके लिए मैंने यह मुबाइल के यूज किया था जिसके वजह से मुझे इतना समय नहीं लगा हो सकता है आपको ज्यादा समय लगे क्योंकि आ आपका जो फोन है वो आपको पहले जैसे एकदम फ्रेश मुबाइल जैसे आपने पर्चेस कर रहा था उस टाइप से जो है आपका मुबाइल देखने को मिलेगा और जो प्रॉब्लेम्स आपके फोन में आये हैं दोस्तो रिलेटेट टू किसी भी प्रॉब्लेम को लेकर च सकते हैं और काफी ज़्यादा इंप्रॉमेंट हो जाएगा जब आप अपने फोन को हाट रिसेट करेंगे तो इंटरफेस देखिए दोस्तों यहां पर आप देख सकते तो मैंने रिसेट किया है दोस्तों तो फिर से फाइल को एनलाइज किया उसने और अभी यह जो है फिर और आपके फोन में जो भी छोटे मोटे प्रॉब्लेम्स आये होंगे दोस्तों वह इस से जो हो सकते है अजके इस वीडियो में बस इतना ही उमिद करता हूँ यह पसंद आया होगा अगर यह पसंद आया है तो इस वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर देना चलिए दोस्तों में टे अगलिब्यूम